तो हम सभी देखते कि गोकू और वेजिटा ने कमबर को हरा दिया होता है और कमबर अपने पाश्ट के बारे में गोकू और वेजिटा को बताने वाला होता है जिसके उपर गोकू कहता है हेई कंबर हमें बताओ कि आखिर तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ जिसे तुम सभी गौड्स से नफरत करने लगे और आखिरकार तुम एक सीन होने के बावजूद भी उस फू जिसे शक्स का कैसे साथ दे सकते हो जिसके उंबर कंबर कहता है कोकू, वेजिटा, मुझे तुम से मिलने के बाद पता चला कि हर कोई बुरा नहीं होता मुझे उस फू नहीं बताया था कि हमारे पूरे यूनिवर्स को उन गौड्स ने हमेशा मेशा कले खतम कर दिया है मेरा एक दोस्त हुआ करता था, जिसका नाम था हर्ट्स और हम दोनों आपस में काफी ट्रेन करके काफी ज़्यादा शक्ति शाली बने थे लेकिन एक दिन नाजैनी क्या हुआ, दीरे दीरे करके हमारा यूनिवर्स जनजीरों में बनता रहा और दीरे दीरे करके हमारे सबी दोस्त और हमारे सबी मेंबर्स यहां तक हमारे पूरी यूनिवर्स के सबी लोग दीरे दीरे की करके खतम हो गये लेकिन उसके बाद मेरा वो दोस्त हर्ट्स भी खतम हो गया पर उसके बाद मेरे पास फु आया और फु ने मुझे ऐसे चेंबर के अंदर बंद कर दिया जिससे मैं खतम नहीं हो पाऊंगा जिससे मैं जिन्दा बचा रहा जिसकी मदद से मैं आस तक जिन्दा बचा रहा और फू ने ही मुझे बताया कि आकिर सब ये सब किया गया कॉट्स का है इस वज़े से मैं उन कॉट्स से बदला लेना चाहता था लेकिन मुझे तुम से मिलने के बाद पता चला गोकू वेजीटा कि हर कोई इतना बुरा नहीं हो सकता जिसके ओपर वेजीटा कहता है जिस वज़े से उन गोड्स ने तुमारे सबी यूनिवर्सेस को सील करके रख दिया जिसके ओपर कमबर कहता है मुझे माफ कर देना गोहान मैंने तुमारे आखों के सामने तुमारे पूरे प्लनेट अर्थ को तबाह कर दिया जिसके ओपर गोहान कहता है कोई बात नहीं कंबर आकिरकार तुम्हें लाश्ट में अपनी गलती का ऐसास होई चुका है जिसके उपर गुकु कहता है गुहान तुम्हें कंबर को लेके वापस प्लेनेट अर्थ में जाना पड़ेगा वहाँ पर तुम कंबर को बुल्मा के हैलिंग चेंबर के अंदर डाल देना जिससे वो थोड़ी देर के अंदर ही सही हो जाएगा और तुम अर्थ की ड्रेगन बोल के मदद से पूरे अर्थ को वापस से रिवाइव करना हमें उस फू के पीछे जाना चाहिए वेजीटा जिसके उपर हम सभी देखते गोहान कहता है ठीक है डैड जैसा आपको सही लगे तो चलो कंबर हमें अब याँ से चलना चाहिए और हम सभी देखते कि गोहान और कंबर प्लेनेट अर्थ के ले निकल जाते हैं दूसी तरफ वेजीटा कहता है क्या करोट क्या ये सही होगा उस कंबर पे पुरोसा करना क्योंकि वो अभी अभी तो हमारे पास आया है जिसके उपर गोकु कहता है हाँ वेजीटा मुझे लगता है कि हमें उसके उपर पुरोसा करना चाहिए साथी में हमें जल से जल उस फू को भी टूनना चाहिए जिसके बाद हम सभी को फू का सीन दिखाया जाता है हम सभी देखते कि फू उस माक सेन के साथ में होता है और फू कहता है जैसा कि मुझे लगा था कि वो कमबर सरूर एक ना एक दिन मेरे हातों से निकाली जाएगा लेकिन मुझे चिंता करने की कोई जूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास अब एक और सेन मौजूद है तो जैसा कि मैंने तुम्हे समझाए था तुम समझ चुके हो ना जिसके उपर वो माक सेन कहता है हाँ जैसा तुमने मुझे से कहा था फू उसमें मैं एकदम समझ चुका हूँ तो बस अब मुझे जाना है और उस गोकू और वेजीटा का काम खतम कर देना है तो तुम यहीं बैट के सब कुछ देखो कि कैसे मैं उन गोकू और वेजीटा को खतम करके आता हूँ और हम देखते कि यह बोलते है माक सेन वहाँ से निकल जाता है गोकू और वेजीटा के पास जाने के लिए दूसी तरफ गोकू और वेजीटा भी आगे बढ़ी रहे होते हैं लेकिन तबी वहाँ पर एक काफी बड़ा अटेक आता है जिससे गोकु और विजिटा बड़ी मुश्किल से ही बच पाते हैं और गोकु कहता है हेई आकर कौन है वो जिसने ये अटेक हमारे उपर किया तबी हम सभी देखते कि वो माक सेन गोकु और विजिटा के सामने आके कहता है तो लगता है कि तुम दोनों ने उस कंबर को हरा दिया है लेकिन अब तुम्हारा सामना मुझसे होने जा रहा है जिसके उपर विजिटा कहता है हेई अब आकर ये कौन है एक सेन खतम नहीं हुआ कि दूसरा सेना के यहां पर कड़ा हो चुका है मैं इन सब से काफी ज़्यादा तक चुका हूँ जिसके उपर गोकु कहता है हो ना हो विजिटा ये सब वही फू कर रहा है ये सब उस फू की ही चाले है जिसके उपर मार्क सेन कहता है तो क्या गोकू, वेजीटा तुम दोनों हमारे साथ में खेलना नहीं चाहोगे और हम देखते कि ये बोलते मार्क सेन वेजीटा के उपर अटायक कर देता है जिससे वेजीटा बच के कहता है आकर तुमारे इतनी हिम्मत कि तुम मेरे उपर अटायक कर सको मैं तुमें बिल्कुल नहीं चोड़ने वाला जिसके बाद वेजीटा अपना पावर अप करके अटायक करने गर जाता है उस मार्क सेन के उपर और गोकू पीछे से बोलता है वेजीटा सरा संबल कर, इसके पास सेच में काफी जяли शक्तिया है और हम सभी देखते है कि Mark Seign भी वेजिटा के उपर आटेक करता है जिससे वेजिटा कुछ दूर जाकर गरता है और वेजिटा कहता है क्या आखिर इस सियन के पास भी इतनी ज्यादा शकतियां आकिर कैसे आ सकती है और ये बोलते ही वेजिटा अपने काफी बड़ा अटेक करता है उस माक सेन के उपर जिससे वो माक सेन काफी दूर जाके गिरता है और इस एक ही अटेक से वेजिटा ने काफी बूरी हारत कर दिया होती उस माक सेन की जिसके उपर वो सेन कहता है मानना पड़ेगा वेजिटा तुमारे पास पहले के मुकाविक काफी ज्यादा शक्तिया आ चुकी है लेकिन मैं भी तुमें निराश नहीं करूँगा और ये बोलती मास सेन एक अपना काफी ज्यादा पावर अप करके अटाइक करता है वेजिटा के उपर और हम सभी देखते कि वेजिटा और मो उस मास सेन के बीच में वहाँ पर लड़ाई होने लगती है और धीरी देर करके वहाँ पर काफी बढ़ धमाके होने लगते है और तबी माक सेन कहता है लगता है कि समय आ चुका है वेजीटा कि हम दोनों एक दूसरे को अपने पूरी शक्तिया दिखाए जिसके उपर वेजीटा कहता है क्या? क्या मतलब है तुम्हारा पूरी शक्तियों से? क्या तुम अभी अपनी पूरी ताकत में नहीं लड़ रहे? जिसके उपर वेजीटा कहता है क्या तुम देखना चाहोगे मेरी पूरी शक्तियां? वेजीटा और ये बोलते माक सेन अपना काफी ज़्यादा पावर अप करने लगता है और ये बोलते माक सेन एक वेजीटा के उपर काफी ज़्यादा बड़ा अटेक करता है जिससे वेजीटा काफी दूर जाके गिरता है और वेजीटा कहता है क्या आकर इसके पास अभी भी क्या सच में इतनी ज़्यादा शक्तियां है? जिसके बाद वो माक सेन कहता है वेजीटा तुम तो एक प्रिंस सेन कहलाने के लायक भी नहीं हो तुम तो मेरे बस इस एक अटेक से कितने ज़्यादा तकलीफ में आ गए हो जिसको देखके गोकु और वेजीटा काफी ज़्यादा चौक जाते है कि आकिर माक सेन को वेजीटा के बारे में इतना कैसे पता है और वेजीटा कहता है हेई आकिर तुमें मेरे बारे में इतना सब कैसे मालूम है जिसके उपर माक सेन कहता है दीरे दीरे करके सब पता चल जाएगा वेजीटा लेकिन अभी तो तुम्हारे मरने का समय आ चुका है और ये बोलते मार्क सेन अपना एक काफी बढ़ा अटेक कर देता है वेजीटा के उपर जिलेकिन हम सभी देखते कि बीच में गोकु आ जाता है जो कि अपनी अल्टरा इंस्टेंट फॉर्म पे होता है और गोकु कहता है आखिर तुम कौन हो जो हमारे बीच रास्ते में आए और तुम हमें पहले से ही कैसे जान सकते हो जिसके उपर वो मार्क सेन कहता है गोकु क्या तुम खुद पता लगाना नहीं चाओगे और हम सब भी देखते कि ये बोलते Mark Sane Goku के उपर अटेक कर देता है लेकिन Goku अपनी Ultra Instant Form पर उस अटेक से बड़ी आसानी से बच जाता है Goku भी अपने काफी सारे अटेक करने लग जाता है उस Mark Sane के उपर जिससे वो Mark Sane काफी मुश्किल से ही बच पाता है और Mark Sane कहता है मानना पड़ेगा Goku तुमारे पास पहले से काफी ज़्यादा शक्ति आ चुकी है तो चलो मैं भी अपनी पूरी ताकत का इस्तमाल करता हूँ और ये बोलते Goku और Mark Sane एक दूसरी की तरफ अटेक करने के लिए बढ़ते है और हम सभी देखते कि Goku अपने काफी जोर का फंस लगाता है उस Mark Sane के जिससे उस Mark Sane का मास वहीं पर तूट जाता है जो देखके Vegeta काफी ज़्यादा चौक जाता है और Vegeta कहता है क्या आखिर ये कैसे हो सकता है लिसलिए तुम हमसे ऐसे बात कर रहे थे जिसे तुम हमें पहले से जानते हो और ये देखके Goku कहता है ओ अच्छा तो तुम हो तो आखिर तुम जिन्दा वापस कैसे हो पाए Black और हम सभी देखते कि वो Mark Sane और कोई नहीं होता बल्कि वो Black होता है और Vegeta पूसता है Hey Black आकर तुम यहाँ पर वापस कैसे आपाए और तुमने ये नहीं पावर्स को कैसे हासिल किया जिसकी ओपर हम सभी देखते कि Black कुछ भी नहीं बोलता और बस हसता रहता है